ओम शान्ति तो हर करम नैचुरल स्रेष्ट और युक्ती युक्त होगा आपको बारबार सोचना नहीं पड़ेगा मैंने ये किया पता नहीं गलत किया सही किया मैंने ऐसा किया पता नहीं गलत किया हर समय अगर आपकी बुद्धी आपका मन ज्ञान और योग में ही रहता है तो आपको अपने कर्मों में इतना ज्याधा जोड़ेने की जोड़ नहीं पड़ेगी गलत किया सही किया、 गलत किया सही किया अगर ज्ञान योग को अपनी नेटर बना ली तो हर करम नैचुरल स्रेष्ट और युक्ति युक्त होगा मना आप जो भी करम करेंगे वो अच्छे ते अच्छा होगा और उस समय के लिए वही सही होगा कब होगा ये? चाते तो सारे हैं लेकिन मुझे ग्यान और योग को अपनी नेचर बना लेना है माना मैं जब सोचूं, बोलूं, करूं उसमें ग्यान योग होना चाहिए अब आप यूँ ही व्यार्थी सोचते हो, व्यार्थी करते हो तो फिर आपके करम में आप हमिशा doubtful रोगे कि ये मैंने गलत किया, सही किया, पतन ठीक किया, पतन ही क्या हो जाएगा आगे पतन चलेगा, तो क्या होएगा नेचर नहीं है आपकी ग्यान योग की, इसलिए आपको बार-बार अपने करमों पर ध्यान देना पड़ता है तो ग्यान और योग को अपनी नेचर बना लो, तो हर करम नेचरल स्रेष्ट और योगती योगत तो होगा अब हमारी दादियों को देखो, मारतियों को देखो, ये सब नेचरल है, इनकी नेचर है उस तरह की मना इनको कोई जोडने लगाना पड़ता, अगर ये किसी से बात भी करेंगे तो उसमें ग्यान योग होगा किसी के समपर्क में भी आएगे तो उसमें भी ज्ञान योग होगा वैसे भी बैटी होंगी दादिया और हसी मना ऐसे रमनीक्ता का महौल होगा उसमें भी ज्ञान योग होगा तो ये उनकी नेचर बन गई है इसलिए उनको अपने करमों पर करम करके बाद में attention देने की जूटनी पड़ती है कि यह ठीक किया नहीं किया क्या कहा क्या बोला क्या हो जाएगा कैसे करेंगे किसी को बोलो न कि आपको न अच्छे से ज्यान योग करना चीए उन्हें समझ नहीं आते है कि क्या ज्यान योग करना चीए अरे nature बना लो easy हो हो हर समय हर सेकिंड आपका natural वही होना चीए जिसमें ज्यान भी हो और योग भी हो आपके बात करने का आपके वहवार का तरीका ज्यानी और योगी जैसा होना चीए तो आपके करम natural हो जाएंगे और युक्ती युक्त भी होंगे तो आपको बार बार attention ही देना पड़ेगा कि मुझे ये करना चीए ये नहीं करना चीए कल को पता चलेगा क्या होएगा फिर पता नहीं क्या होएगा यह वाला उसी के साथ होता है जिसका ज्यान और योग नेचर में नहीं होता ओके ओम शान्ति